अगली चीज है कि अगर आप अगली चीज है कि अगर आप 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 स्मोकिन कर रहे हैं next is अगर आप बहुत ज़्यादा spicy या खटा food अपनी diet के अंदर include करते है देली में तो वो आपको नहीं करना है और last and the final is कि जो preserved food होता है जैसे कि कुछ ऐसे सबजियां या कुछ ऐसे noodles से कुछ भी जो preserved है और उनका आप डेली का consumption है या वीक में तीन बार बहुत जादा overly वही चीज़े आप खारे है आप सोची कि वो कैसे जिन्दा है अगर आप एक सबजी खरीद के ला रहे हैं तो वो अगले दिन दूसरे दिन खराब हो जाती है लेकिन वो कैसे चल रही है उसमें chemicals है और वो chemicals तो इसलिए अगर आप ये चीज़े कर रहे हैं तो प्लीज उनको avoid कीजिए